गुड इवनिंग स्टूडेंट्स पिछले वीडियो में अपन ने इम्पोर्टेंट सोर्स ऑफ वुड के बारे में पढ़ा था, जिसमें अपन ने जो वुड है कौन कौन से प्लांट से प्राप्त होती हैं और उनका यूजेज क्या था। तो अपन ने पिछले वीडियो के अंदर सागवान, सोल, रोहिड़ा, शीशम इनकी वुड्स के बारे में पढ़ा था और इनके इम्पोर्टेंस पढ़े थे, इनके यूजेज पढ़े थे। अपन का आज का जो नेक्स्ट वीडियो है वो देवदार प्लांट के बारे में और देवदार प्लांट की वुड कैसी होती है उनके बारे में पढ़ेंगे। तो जो देवदार प्लांट है उसका बॉटनिकल नेम सीड्रस देवदार होता है, जिसमें सीड्रस इसकी जीनस है और देवदार इसकी है जो स्पीसीज है। ये इसकी फैमिली है जो पिनेसी फैमिली है, यानी कि पाइनेसी फैमिली का है, यानी कि ये जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है। अब इसका जो नेटिव है ये यानी कि देवदार प्लांट है जो कहाँ का मूल निवासी है, तो ये अफगानिस्तान, बलूचिस्तान, इसके अलावा नॉर्थ वेस्ट हिमालय के अंदर इसका नेटिव है या ये ये इस रीजन का मूल निवासी है। अब इसके बॉटनिकल कैरेक्टर पढ़े तो इसका जो प्लांट होता है वो एवरग्रीन ट्री होता है, यानी कि सदा बहार या सदा हरित वृक्ष है और जिसकी हाइट है जो 80 मीटर होती है। इसकी जो ब्रांचेज होती हैं वो क्षैतिज रूप से फैली रहती हैं और जो स्टेम का डायमीटर है या व्यास है वो 2.5 टू 6 मीटर होता है और जो पत्तियां हैं वो ड्वार्फ शूट्स पर या वामन शाखाओं पर गुच्छों के रूप में उगती है और जो लीफ का रंग होता है वो गहरा और लीफ का आकार है जो सूची आकार यानी कि नीडल शेप होती है। लीफ की लेंथ है जो 2.5 टू 4 सेंटीमीटर होती है। देवदार का प्लांट है जो उभयलिंगाश्री होता है। इस, इसका मतलब होता है इसके अंदर मेल और फीमेल कौन बनते हैं। फीमेल कौन कौन है जो आ, सीधे और बैरल रूपी होता है, जबकि मेल मेल कौन है जो सिंगल इरेक्ट और चमकीला पीले कलर का होता है। इसके सीड है जो विंग्ड या सपाक्स होते हैं। अब जो देवदार प्लांट है उसके लिए क्लाइमेट कैसा होना चाहिए और इसका प्लांटेशन कैसे करते हैं, तो जनरली जो देवदार प्लांट का कल्टीवेशन है वो हिमालय रीजन के अंदर होता है और इसके लिए सॉइल है जो well drained soil of sunny location, यानी कि जो तप्त स्थल होते हैं वहाँ की सॉइल है जो वेल ड्रेन्ड यानी कि अच्छे जल निकासी वाली सॉइल होनी चाहिए। अब इसकी कास्ट के इम्पोर्टेंस क्या है, तो जो देवदार प्लांट की कास्ट होती है या वुड होती है वो सेफ वुड और हार्टवुड के अंदर डिफरेंटेड होती हैं, यानी कि सेफ वुड और हार्टवुड है जो इसमें स्पष्ट भागों में दिखाई देते हैं। सेफ वुड है जो इसका व्हाइट कलर का या क्रीमी कलर का होता है, जबकि हार्टवुड है जो लाइट येलो से लेकर ब्राउन कलर का होता है।
वुड है जो नॉन पोरस होती है और इस ऐसे वुड को अपन सॉफ्ट वुड कहते हैं। नॉन पोरस का अपन ने पिछली वीडियो के अंदर पढ़ा था, अछिद्रिल या अरंध्री वुड के बारे में पढ़ा था, क्योंकि इसके अंदर वाहिनिका या वेसल्स है जो एब्सेंट होती हैं और सॉफ्ट सॉफ्ट होने के कारण इसको अपन आसानी से आरी के द्वारा काट सकते हैं। इस वुड के अंदर है जो 12 परसेंट ह्यूमिडिटी या नमी होती है और इसका एवरेज एवरेज वेट है वो एवरेज वेट है जो 545 किलोग्राम पर मीटर क्यूब होता है। इसकी कास्ट को अगर छूते हैं तो ये तेलीय प्रतीत होती हैं और इसके अलावा इसके अंदर तीखी गंध भी पाई जाती है। अब इसका यूजेज क्या है? तो जनरली जो देवदार की कास्ट होती है उसका यूजेज है दरवाजे, खिड़कियों की चौखट, फर्नीचर, पेट या छतों की कड़ी, पुल व रेलवे स्लीपर बनाने में किया जाता है। इसके अलावा इसकी कास्ट से ओलियोरेजिन प्राप्त होता है, जिसका उपयोग है, है जो स्किन डिजीज और फोड़ो यानी कि अल्सर के उपचार में काम आती है। इसकी कास्ट है जो मूत्रल या डाईयूरेटिक होती है, स्वेदनकारी होती है और वातहर होती है। इसलिए इसका यूज है जो पल्मोनरी डिजीज, यूरिनल डिजीज यानी कि मूत्रीय विकार, बवासीर और गठिया रोग के उपचार में उपयोगी होती है। सांप के काटने पर इसे एंटीडोट के रूप में प्रयोग किया जाता है। अब जो नेक्स्ट वुडी प्लांट है जिसका नाम है चीड़ या जिसे पाइन भी बोलते हैं और इसका बॉटनिकल नेम पाइनस स्पीसीज होता है और इसकी फैमिली भी है जो पाइनस ही है। तो यह भी एक जिम, जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है। देवदार के बारे में भी पढ़ा था जो जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है और चीड़ या पाइन भी है या पाइनस भी है जो एक जिम्नोस्पर्मिक प्लांट है। अब इसका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है तो उत्तरी गोलार्ध के शीतोष्ण क्षेत्रों में है जो ये पाया जाता है। इंडिया के अंदर इसकी कुल पाँच स्पीसीज हैं जिनमें से दो हैं जो काष्ठीय रूप से इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है। पाइनस रॉक्सबर्गाई जिसको हार्ड पाइन या चीड़ पाइन भी बोलते हैं और दूसरा है जो पाइनस वॉलचाई जिसको अपन सॉफ्ट पाइन या ब्लू पाइन भी कहते हैं। इंडिया के अंदर इसका जो डिस्ट्रीब्यूशन है हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, पंजाब, यूपी और हिमालयन रीजन के अंदर होता है। पाइनस रॉक्सबर्गाई है जो 400 से लेकर 2290 मीटर की ऊंचाई तक भी पाया जाता है, जबकि पाइनस वॉलिचाई है जो 1800 से लेकर 2690 मीटर की ऊंचाई तक ये पाया जाता है। अब इसका बॉटनिकल कैरेक्टर देखें तो ये प्लांट भी है जो सदाबहार या सदाहरित वृक्ष होता है और इसकी हाइट है जो 30 मीटर होती है। इसका आकार है जो पिरामिड टाइप होता है और इसकी लीफ है जो नेडल शेप्ड या सूची आकार होती है, गहरे रंग की होती है और बोनी शाखाओं या ड्वार्फ ब्रांचेज पर ये गुच्छों में उत्पन्न होती हैं, जैसे देवदार में उत्पन्न होती थी।
अब पाइनस का प्लांट भी है जो उभयलिंगाश्री होता है। इसका जो मेल कौन होता है वो निचली शाखाओं पर उत्पन्न होता है, जबकि फीमेल कौन है जो ऊपरी शाखाओं पर उत्पन्न होता है। इसके सीड भी विंग्ड सीड या पक्सम युक्त होते हैं। और जो पाइनस है, पाइनस प्लांट के उगने के लिए मर्दा पथरीली, ढलुआ या अच्छे जल निकासी वाली मृदा होनी चाहिए। अब इसकी जो पाइनस के प्लांट से जो प्राप्त कास्ट होती है या वुड होती है, उसके कैरेक्टर क्या होते हैं? तो अपने इंडिया के अंदर पढ़ा था पाइनस की दो स्पीसीज है जिससे अच्छी वुड प्राप्त होती है, पाइनस रॉक्सबर्गाई एंड पाइनस वॉलचाई। तो पाइनस जो वॉलेचाई होती है उसको अपन ब्लू पाइन या सॉफ्ट पाइन भी बोलते हैं। इसकी वुड होती है जो सॉफ्ट और लाइट कलर की होती है और इसका जो सेफ वुड होता है वो वाइट और हार्ट वुड है जो पिंक कलर का होता है। इसकी कास्ट है जो सीधे ग्रेन युक्त और कम रेजिन युक्त होती है, जबकि पाइनस रॉक्सबर्गाई होती है जिसको अपन चीड पाइन भी बोलते हैं। इसकी वुड है जो हार्ड होती है और सेफ वुड और हार्ट वुड में डिफरेंटिएट होती है। इसका सेफ वुड भी वाइट कलर का होता है, जबकि हार्ट वुड है जो रेड ब्राउन कलर का होता है। इसकी कास्ट है जो मजबूत होती है और लंबे समय तक चलने वाली होती है, यानी कि चिर स्थायी होती है और इसमें अधिक मात्रा में रेजिन उपस्थित होता है और कास्ट है जो खुरदरी सर्पिल ग्रेन युक्त होती है। अब पाइनस की जो कास्ट अपन को प्राप्त होती है उसके यूजेज क्या क्या है? तो बस ट्रक की बॉडी निर्माण, रेलवे वैगन, रेलवे स्लीपर और पुल के निर्माण में होता है। इसके अलावा फर्नीचर, पैकिंग बॉक्स, माचिस, पेन होल्डर, ड्राइंग बोर्ड, पेंसिल आदि के निर्माण में किया जाता है। इसके अलावा इसकी कास्ट का उपयोग है जो कागज उद्योग में भी होता है। इसकी कास्ट से जो रेजिन प्राप्त होता है उस रेजिन से तारपीन का तेल प्राप्त किया जाता है, जिसका यूज पेंट, वार्निश और कीटनाशी व औषधियों में प्रयुक्त किया जाता है। इसकी छाल का यूज है जो टैनिंग टैनिन उद्योग में प्रयुक्त किया जाता है। नेक्स्ट जो वुडी प्लांट है जिसका नाम है बबूल या कीकर। तो बबूल या किकर का बॉटनिकल नेम अकेसिया निलोटिका है, जिसमें अकेसिया जीनस है और निलोटिका है जो इसकी स्पीसीज है। और ये लेग्यूमिनेसी फैमिली से रिलेटेड होता है। लेग्यूमिनेसी के अंदर इसकी सब फैमिली है जो है मिमोसोइडी है। इसका डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो ये साउथ ईस्ट एशिया का मूल निवासी है। इसके अलावा ये अरब, अफ्रीका, इंडिया और पाकिस्तान के अंदर भी उगता है। इंडिया के अंदर पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, गुजरात और एमपी के अंदर बहुत ही ज़्यादा मात्रा में उगता है। इसके बॉटनिकल कैरेक्टर क्या होता है तो इसका प्लांट है जो सदाबहार होता है और कांटेदार वृक्ष होता है, जिसकी हाइट है जो आठ से लेकर बारह मीटर होती है। इसकी छाल या बार्क है जो भूरे या काले कलर की होती हैं। इसकी पत्तियां हैं जो संयुक्त द्विपिचकी, बाइपिनेट और स्टिप्यूलेट यानी कि अनुपर्णी होती हैं और इसके जो अनुपर्ण होते हैं वो कांटों में रूपांतरित होते हैं।
इसके अंदर जो इन्फ्लोरोसेंस होता है वो मुंडक प्रकार का होता है और इस इन्फ्लोरोसेंस के अंदर पुष्प है जो छोटे और पीले रंग के होते हैं। इसके फल को है जो लोमेंटम टाइप इसका फल का टाइप है जो लोमेंटम टाइप का होता है, चपटा और वक्रित होता है। अब बबूल के ग्रो ग्रोइंग के लिए क्लाइमेट कंडीशन कैसी होनी चाहिए और इसका कल्टीवेशन कैसे होता है? तो <clears throat> ड्राई और सेमी ड्राई कंडीशन होती है जो बबूल के ग्रो के लिए फेवरेबल कंडीशन होती है और बबूल के प्लांट के ग्रो के लिए है जो सॉइल है जो दोमट मिट्टी या काली चिकनी मिट्टी है जो उपयुक्त रहती है। और प्लांट उगने के बाद 25 से पंद्रह से भी 25 वर्ष के बाद में जो इससे काष्ठ प्राप्त होती है। अब इसकी काष्ठ जो बबूल के से प्राप्त होने वाली वुड होती है, उसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं? तो बबूल की वुड भी है जो या काष्ठ है जो हार्टवुड और सोयाप वुड में डिफरेंशिएट रहती है। इसकी सेफ वुड है जो येलो व्हाइट कलर की होती है, जबकि हार्टवुड है जो पिंक टू रेड कलर की होती है, सॉलिड होती है और ग्रंथरील ग्रेन युक्त होती हैं। इसकी वुड है जो गंध रहित और चिर स्थायी होती है, यानी कि लंबे समय तक टिकी रहती है। इसकी यूजेज है जो बैलगाड़ी और बोझ ढोने वाली गाड़ियों के निर्माण में, कृषि यंत्रों के हत्थों के निर्माण में, खिड़की, दरवाजे, फ्रेम, चारपाई व फर्नीचर के निर्माण में किया जाता है। इसके अलावा इसकी छाल से टैनिन प्राप्त होता है, जिसका यूज़ है जो चर्म उद्योग में किया जाता है और इसकी तने से गोंद भी प्राप्त होता है।